नमस्कार दोस्तों, आज हम एक और Harmonic Pattern को समझेंगे जिसका नाम है Crab Pattern. दोस्तों Crab Pattern इसके नाम से ही आपको पता चल रहा है कि इस पैटर्न का नाम क्रैब के ऊपर रखा गया है। क्रैब मतलब कि केकड़ा। दोस्तों Crab Pattern बुलिश और बेरिश दोनों तरह का होता है, इसलिए इन्हें हम Bullish Crab Pattern और Bearish Crab Pattern कहेंगे। जैसा कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि Harmonic Pattern के साथ हमें फिबोनाची रिट्रेसमेंट लेवल्स की जरूरत होती है, तो मुझे उम्मीद है कि आपने फिबोनाची रिट्रेसमेंट का वीडियो देख लिया होगा। और अगर आपने अभी तक फिबोनाची रिट्रेसमेंट का वीडियो नहीं देखा है तो आप इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाकर या ऊपर आई बटन पर क्लिक करके पहले फिबोनाची रिट्रेसमेंट के विषय में जान लीजिए। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चलिए अब ज्यादा समय न लेते हुए सबसे पहले हम समझते हैं Bullish Crab Pattern को। दोस्तों Bullish Crab Pattern 5 पॉइंट से मिलकर बनता है, एक्स, ए, बी, सी और डी। कैसे, चलिए समझ लेते हैं। दोस्तों चार्ट में हम देखते हैं कि प्राइस बुलिश ट्रेंड में चल रहा होता है, तब इस ट्रेंड का लोवेस्ट पॉइंट होता है हमारा पॉइंट एक्स और हाईएस्ट पॉइंट होता है पॉइंट ए। अब हमें X to A Fibonacci retracement को ड्रॉ करना है जिससे कि हमें पॉइंट बी मिलेगा। तो जब हम X to A Fibonacci retracement draw करते हैं तब पॉइंट बी फिबोनाची रेशियो 38.2 से 61.8 के बीच में होना चाहिए, ना ही इससे ऊपर और ना ही इससे नीचे। अब हमें यहाँ पर तीन पॉइंट मिल चुके हैं, एक्स, ए और बी। अब हमें ए टू बी एक और फिबोनाची रिट्रेसमेंट ड्रॉ करना है जिससे कि हमें पॉइंट सी मिलेगा। तो जब हम A to B Fibonacci retracement draw करते हैं तब पॉइंट सी फिबोनाची रेशियो 38.2 से 88.6 के बीच में होना चाहिए, ना ही इससे ऊपर और ना ही इससे नीचे। अब हमें यहाँ पर चार पॉइंट मिल चुके हैं, एक्स, ए, बी और सी। अब हमें बी टू सी एक और फिबोनाची रिट्रेसमेंट ड्रॉ करना है जिससे कि हमें पॉइंट डी मिलेगा। तो जब हम B to C Fibonacci retracement draw करते हैं तब पॉइंट डी फिबोनाची रेशियो 261.8 से 361.8 के बीच में होना चाहिए, ना ही इससे ऊपर और ना ही इससे नीचे। अब हमें यहाँ पर पांचों पॉइंट मिल चुके हैं, एक्स, ए, बी, सी और डी। लेकिन पॉइंट डी को चेक करने के लिए हमें एक और फिबोनाची रिट्रेसमेंट ड्रॉ करना पड़ेगा। इसके लिए हमें एक्स टू ए एक फिबोनाची रिट्रेसमेंट ड्रॉ करना है, तब पॉइंट डी फिबोनाची रेशियो 161.8 से ऊपर होना चाहिए, इसके नीचे नहीं। दोस्तों, इन चारों फिबोनाची रेशियो को आप अपनी डायरी में नोट कर लीजिए, जिससे कि आपको चार्ट में यह पैटर्न ढूंढने में आसानी हो। जब यह चारों फिबोनाची रिट्रेसमेंट के लेवल हमें चार्ट में परफेक्ट बनते हुए दिखाई देते हैं, तब हम यह मान सकते हैं कि यह Bullish Crab Pattern है और इस पैटर्न के बनने के बाद आप बाजार में बाइंग की पोजीशन बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम Bullish Crab Pattern को सीधे चार्ट में समझ लेते हैं। तो चार्ट में सबसे पहले हमें यह देखना है कि प्राइस बुलिश ट्रेंड में चल रहा हो। तो आप यहाँ पर देखिए कि इस कैंडल से लेकर यहाँ तक प्राइस बुलिश ट्रेंड में चल रहा है। तो अब इस ट्रेंड का जो लोवेस्ट पॉइंट है वो है हमारा पॉइंट एक्स। तो ये रहा हमारा लोवेस्ट पॉइंट और मैं इसे नाम दे देता हूँ पॉइंट एक्स। और इस ट्रेंड का हाईएस्ट पॉइंट है हमारा पॉइंट ए, मतलब कि इस कैंडल का हाई। तो मैं इसे नाम दे देता हूँ पॉइंट ए। अब हमें एक्स टू ए एक फिबोनाची रिट्रेसमेंट ड्रॉ करना है जिससे कि हमें पॉइंट बी मिलेगा। तो मैं यहाँ पर एक्स टू ए एक फिबोनाची रिट्रेसमेंट ड्रॉ कर देता हूँ। अब हम यहाँ पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि पॉइंट बी 38.2 से 61.8 के बीच में होना चाहिए। तो आप यहाँ पर देखिए कि यहाँ पर प्राइस 38.2 से 61.8 के बीच में ही घूम रहा है। तो इसका मतलब ये है कि इस कैंडल का लो हो गया हमारा पॉइंट बी। तो मैं इसे नाम दे देता हूं पॉइंट बी। दोस्तों, अब हमें यहाँ पर तीन पॉइंट मिल चुके हैं, एक्स, ए और बी। अब हमें ए टू बी एक और फिबोनाची रिट्रेसमेंट ड्रॉ करना है जिससे कि हमें पॉइंट सी मिलेगा। तो मैं यहाँ पर ए टू बी एक और फिबोनाची रिट्रेसमेंट ड्रॉ कर देता हूँ। और अब हम चार्ट में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि पॉइंट सी फिबोनाची रेशियो 38.2 से 88.6 के बीच में होना चाहिए। तो आप यहाँ पर देखिए कि हमें 88.6 का लेवल नहीं दिखाई दे रहा है। तो हम यहाँ पर फिबोनाची की सेटिंग में जाते हैं और इसके अंदर 88.6 का लेवल ऐड कर देते हैं और इसके बाद इसे अप्लाई कर देते हैं। अब आप यहाँ पर देखिए कि हमें 88.6 का लेवल भी दिखाई देने लगा है। तो हमें यहाँ पर पॉइंट सी चाहिए 38.2 से 88.6 के बीच में। तो ये रहा हमारा 38.2 का लेवल और ये रहा हमारा 88.6 का लेवल। और आप देख रहे हैं कि प्राइस इसी बीच में घूम रहा है। तो अब इस कैंडल का हाई हो गया हमारा पॉइंट सी। तो मैं इसे नाम दे देता हूं पॉइंट सी। तो अब हमें यहाँ पर चार पॉइंट मिल चुके हैं, एक्स, ए, बी और सी। अब हमें बी टू सी एक और फिबोनाची रिट्रेसमेंट ड्रॉ करना है जिससे कि हमें पॉइंट डी मिलेगा। तो मैं यहाँ पर बी टू सी एक और फिबोनाची रिट्रेसमेंट ड्रॉ कर देता हूँ। और हम यहाँ पर चार्ट में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि हमारा पॉइंट डी 261.8 से 361.8 के बीच में होना चाहिए। तो आप यहाँ पर देखिए कि यहाँ पर प्राइस 261.8 से 361.8 के बीच में आकर वापस से ऊपर चला गया है। तो अब इस कैंडल का लो हो जाता है हमारा पॉइंट डी। तो अब मैं इसे नाम दे देता हूं पॉइंट डी। तो दोस्तों अब हमें यहाँ पर हमारे पांचों पॉइंट मिल चुके हैं, एक्स, ए, बी, सी और डी। लेकिन पॉइंट डी को चेक करने के लिए हमें एक और फिबोनाची रिट्रेसमेंट ड्रॉ करना है। तो इसके लिए हम एक्स टू ए एक फिबोनाची रिट्रेसमेंट ड्रॉ करते हैं और देखते हैं कि पॉइंट डी फिबोनाची रेशो 161.8 के ऊपर होना चाहिए, इससे नीचे नहीं। तो आप यहाँ पर देखिए कि ये रहा हमारा 161.8 का लेवल और हमारा पॉइंट डी इससे ऊपर ही है। इसका मतलब यह है कि हमारा पॉइंट डी बिल्कुल सही है। दोस्तों जैसा कि हमने पिछले वीडियो में बटरफ्लाई पैटर्न को X A B C D pattern tool की मदद से बनाया था, उसी प्रकार हम Bullish Crab Pattern को भी X A B C D tool की मदद से भी ड्रॉ कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको X A B C D tool की मदद से भी इसे ड्रॉ करना सिखा देता हूं। सबसे पहले हमें टूल्स में जाना है और यहाँ पर जो ये फर्स्ट वाला टूल है XABCD Pattern, हमें इसे सिलेक्ट कर लेना है और इसको ड्रॉ करने की शुरुआत हमें पॉइंट एक्स से करनी है। सबसे पहले हमें पॉइंट एक्स पर एक बार क्लिक कर देना है और फिर इस लाइन को खींचते हुए हमें पॉइंट ए तक ले जाना है और यहाँ पर एक बार फिर से क्लिक कर देना है। फिर हमें इसे पॉइंट बी तक ले जाना है और यहाँ पर एक बार फिर से क्लिक कर देना है। फिर इसे पॉइंट सी तक ले जाना है और यहाँ पर फिर से क्लिक कर देना है और आखिर में इसे पॉइंट डी पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों जैसा कि आपको ये नंबर्स दिखाई दे रहे हैं, यह सभी नंबर फिबोनाची के रेशियो हैं और ये हमें सीधे-सीधे यह बता रहे हैं कि कौन सा पॉइंट किस फिबोनाची रेशियो पर बना है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप XABCD tool की मदद से Bullish Crab Pattern को चार्ट में ड्रॉ कर सकते हैं। तो यह दोनों ही तरीके मैंने आपको बता दिए हैं। आपको जो भी तरीका इजी लगे आप उस तरीके से चार्ट में Bullish Crab Pattern को ड्रॉ कर सकते हैं। आप चाहे तो फिबोनाची की मदद से भी इसे बना सकते हैं या फिर आप XABCD tool की मदद से भी इसे बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अब हम समझ लेते हैं कि Bullish Crab Pattern के साथ आप बाजार में खरीदारी कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप इस बात का ध्यान रखिए कि हमें Bullish Crab Pattern के साथ खरीदारी पॉइंट डी के पूरा बन जाने के बाद करनी है। तो आप यहाँ पर देखिए कि इस कैंडल में हमारा पॉइंट डी बन चुका है। तो इसका मतलब ये है कि हमें इसके बाद वाली कैंडल यानी कि इस कैंडल में खरीदारी करनी है। तो हम यहाँ कहीं पर अपनी बाइंग की पोजीशन बना लेंगे। इसके बाद हमें पॉइंट डी के लो के नीचे का स्टॉप लॉस लगाना है, मतलब कि इस जगह का। दोस्तों Bullish Crab Pattern के साथ आपको चार टारगेट मिलते हैं। हमारा सबसे पहला टारगेट होता है पॉइंट एक्स का, इसके बाद हमारा सेकंड टारगेट होता है पॉइंट बी का, इसके बाद हमारा थर्ड टारगेट होता है पॉइंट सी का और हमारा लास्ट टारगेट होता है पॉइंट ए का।
तो चलिए अब हम चार्ट में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि इस पैटर्न के बनने के बाद बाजार ने कितने टारगेट अचीव करे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि बाजार ने हमारे चारों ही टारगेट अचीव कर दिए हैं। आप यहाँ पर देखिए कि जिस कैंडल में हमने खरीदारी करी थी उसी कैंडल में हमारा फर्स्ट टारगेट अचीव हो चुका है, मतलब कि पॉइंट एक्स का। उसके बाद इस सेकंड कैंडल ने हमारा सेकंड टारगेट अचीव कर दिया है, मतलब कि पॉइंट बी का। उसके बाद आप यहाँ पर देखिए कि इस वाली कैंडल ने हमारा थर्ड टारगेट अचीव करा है, मतलब कि पॉइंट सी का। और आप यहाँ पर देखिए कि इस कैंडल ने हमारा लास्ट टारगेट यानी कि पॉइंट ए का अचीव कर दिया है। लेकिन यहाँ पर आप इस बात का ध्यान रखिए कि हमें यहाँ पर पॉइंट बी के टारगेट को ही हमारा 100% टारगेट मानकर चलना है और जब प्राइस पॉइंट बी तक पहुंच जाए तब आपको अपना पूरा का पूरा प्रॉफिट बुक कर लेना है, क्योंकि यहाँ पर पॉइंट सी और पॉइंट ए का टारगेट थोड़ा सा रिस्की हो जाता है। इसी के साथ आपको यहाँ पर ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगाने में यह ध्यान रखना है कि जैसे ही आपका फर्स्ट टारगेट अचीव हो तब आपको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस उस जगह का कर देना है जहां पर हमने खरीदारी करी थी, मतलब कि इस जगह। उसके बाद जैसे ही आपका सेकंड टारगेट अचीव हो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस उस जगह लगा देना है जहां पर आपका फर्स्ट टारगेट था, मतलब कि पॉइंट एक्स का। इसके बाद जब आपका थर्ड टारगेट अचीव हो तब आपको trailing stop loss point B का लगा देना है और जब आपका लास्ट टारगेट यानी कि पॉइंट ए का टारगेट अचीव हो तब आपको trailing stop loss point C का लगा देना है। इस तरह से ट्रेलिंग स्टॉप लॉस चलाने से अगर मार्केट वापस पलट कर नीचे भी आ जाए तो भी आप प्रॉफिट में ही निकलेंगे। तो दोस्तों इस प्रकार से आप Bullish Crab Pattern के साथ बाजार में बाइंग की पोजीशन बना सकते हैं। दोस्तों अब हम समझते हैं Bearish Crab Pattern को। दोस्तों bearish crab pattern bullish crab pattern का ठीक उल्टा होता है। Bearish Crab Pattern भी पांच पॉइंट्स से मिलकर बनता है, एक्स, ए, बी, सी और डी। चलिए इसे भी समझ लेते हैं। दोस्तों चार्ट में हम देखते हैं कि प्राइस बेरिश ट्रेंड में चल रहा होता है, तब इस ट्रेंड का हाईएस्ट पॉइंट होता है हमारा पॉइंट एक्स और लोवेस्ट पॉइंट होता है पॉइंट ए। अब हमें X to A Fibonacci retracement को ड्रॉ करना है जिससे कि हमें पॉइंट बी मिलेगा। तो जब हम X to A Fibonacci retracement draw करते हैं तब पॉइंट बी फिबोनाची रेशियो 38.2 से 61.8 के बीच में होना चाहिए, ना ही इससे ऊपर और ना ही इससे नीचे। अब हमें यहाँ पर तीन पॉइंट मिल चुके हैं, एक्स, ए और बी। अब हमें ए टू बी एक और फिबोनाची रिट्रेसमेंट ड्रॉ करना है जिससे कि हमें पॉइंट सी मिलेगा। तो जब हम A to B Fibonacci retracement draw करते हैं तब पॉइंट सी फिबोनाची रेशियो 38.2 से 88.6 के बीच में होना चाहिए, ना ही इससे ऊपर और ना ही इससे नीचे। अब हमें यहाँ पर चार पॉइंट मिल चुके हैं, एक्स, ए, बी और सी। अब हमें बी टू सी एक और फिबोनाची रिट्रेसमेंट ड्रॉ करना है जिससे कि हमें पॉइंट डी मिलेगा। तो जब हम B to C Fibonacci retracement draw करते हैं तब पॉइंट डी फिबोनाची रेशियो 261.8 से 361.8 के बीच में होना चाहिए, ना ही इससे ऊपर और ना ही इससे नीचे। अब हमें यहाँ पर पांचों पॉइंट मिल चुके हैं, एक्स, ए, बी, सी और डी। लेकिन पॉइंट डी को चेक करने के लिए हमें एक और फिबोनाची रिट्रेसमेंट ड्रॉ करना पड़ेगा। इसके लिए हमें एक्स टू ए एक फिबोनाची रिट्रेसमेंट ड्रॉ करना है, तब पॉइंट डी फिबोनाची रेशियो 161.8 के नीचे होना चाहिए, इसके ऊपर नहीं। दोस्तों इन चारों फिबोनाची रेशियो को आप अपनी डायरी में नोट कर लीजिए, जिससे कि आपको चार्ट में यह पैटर्न ढूंढने में आसानी हो। जब यह चारों फिबोनाची रिट्रेसमेंट के लेवल हमें चार्ट में परफेक्ट बनते हुए दिखाई देते हैं, तब हम यह मान सकते हैं कि यह Bearish Crab Pattern है और इस पैटर्न के बनने के बाद आप बाजार में शॉर्ट सेलिंग की पोजीशन बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम Bearish Crab Pattern को भी सीधे चार्ट में समझ लेते हैं। चार्ट में सबसे पहले हमें देखना है कि प्राइस बेरिश ट्रेंड में चल रहा हो। तो आप यहाँ पर देखिए कि इस कैंडल से लेकर यहाँ तक प्राइस बेरिश ट्रेंड में चल रहा है। तो अब इस ट्रेंड का हाईएस्ट पॉइंट हो जाता है हमारा पॉइंट एक्स, मतलब कि इस कैंडल का हाई हो जाएगा हमारा पॉइंट एक्स। तो मैं इसे नाम दे देता हूँ पॉइंट एक्स। और इस ट्रेंड का लोवेस्ट पॉइंट हो जाता है हमारा पॉइंट ए, मतलब कि इस कैंडल का लो हो गया हमारा पॉइंट ए। तो मैं इसे नाम दे देता हूँ पॉइंट ए। अब हमें एक्स टू ए एक फिबोनाची रिट्रेसमेंट ड्रॉ करना है जिससे कि हमें पॉइंट बी मिलेगा। तो मैं यहाँ पर एक्स टू ए एक फिबोनाची रिट्रेसमेंट ड्रॉ कर देता हूँ और हम चार्ट में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि पॉइंट बी फिबोनाची रेशियो 38.2 से 61.8 के बीच में होना चाहिए। तो आप यहाँ पर देखिए, ये रहा हमारा 38.2 का रेशियो और ये रहा हमारा 61.8 का फिबोनाची रेशियो और प्राइस इसी बीच में घूम रहा है। तो अब इस कैंडल का हाई हो गया हमारा पॉइंट बी। तो अब मैं इसे नाम दे देता हूँ पॉइंट बी। अब हमें यहाँ पर तीन पॉइंट मिल चुके हैं, एक्स, ए और बी। अब हमें ए टू बी एक और फिबोनाची रिट्रेसमेंट ड्रॉ करना है जिससे कि हमें पॉइंट सी मिलेगा। तो अब मैं यहाँ पर ए टू बी एक और फिबोनाची रिट्रेसमेंट ड्रॉ कर देता हूँ और अब हम चार्ट में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि पॉइंट सी फिबोनाची रेशियो 38.2 से 88.6 के बीच में होना चाहिए। तो ये रहा हमारा 38.2 का लेवल और ये रहा हमारा 88.6 का लेवल और प्राइस इसी बीच में घूम रहा है। तो अब इस कैंडल का लो हो जाता है हमारा पॉइंट सी, तो मैं इसे नाम दे देता हूं पॉइंट सी। अब हमें यहाँ पर चार पॉइंट मिल चुके हैं, एक्स, ए, बी और सी। अब हमें बी टू सी एक और फिबोनाची रिट्रेसमेंट ड्रॉ करना है जिससे कि हमें पॉइंट डी मिलेगा। तो अब मैं यहाँ पर बी टू सी एक और फिबोनाची रिट्रेसमेंट ड्रॉ कर देता हूं। और अब हम चार्ट में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि पॉइंट डी फिबोनाची रेशो 261.8 से 361.8 के बीच में होना चाहिए। तो आप यहाँ पर देखिए, ये रहा हमारा 261.8 का लेवल और ये रहा हमारा 361.8 का लेवल और यहाँ पर प्राइस इसी बीच में घूम रहा है। तो अब इस कैंडल का हाई हो जाता है हमारा पॉइंट डी। तो अब मैं इसे नाम दे देता हूँ पॉइंट डी। तो दोस्तों यहाँ पर हमें पांचों पॉइंट मिल चुके हैं, एक्स, ए, बी, सी और डी। अब हमें पॉइंट डी को चेक करने के लिए एक और फिबोनाची रिट्रेसमेंट ड्रॉ करना है। तो यहाँ पर मैं एक्स टू ए एक और फिबोनाची रिट्रेसमेंट ड्रॉ कर देता हूं। तब पॉइंट डी फिबोनाची रेशियो 161.8 के नीचे होना चाहिए। तो आप यहाँ पर देखिए, ये रहा हमारा 161.8 का लेवल और हमारा पॉइंट डी इससे नीचे है। तो इसका मतलब ये है कि हमारा पॉइंट डी बिल्कुल सही है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप चार्ट में फिबोनाची रिट्रेसमेंट की मदद से Bearish Crab Pattern को बना सकते हैं। जैसा कि हमने Bullish Crab Pattern को XABCD टूल की मदद से चार्ट में बनाना सीखा था, उसी प्रकार अब हम Bearish Crab Pattern को भी XABCD टूल की मदद से चार्ट में बनाना सीख लेते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर टूल पर जाते हैं और इस XABCD Pattern को सिलेक्ट कर लेते हैं। इसकी शुरुआत हमें करनी है पॉइंट एक्स से। तो ये रहा हमारा पॉइंट एक्स और मैं यहाँ पर एक बार इसे क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद मैं इसे खींचकर पॉइंट ए तक ले जाता हूँ और फिर मैं यहाँ पर इसे क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद मैं इसे पॉइंट बी तक ले जाता हूँ और फिर यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद मैं इसे पॉइंट सी तक ले जाता हूँ और यहाँ पर फिर से क्लिक कर देता हूँ और आखिर में मैं इसे पॉइंट डी तक ले जाता हूँ और यहाँ पर फिर से क्लिक कर देता हूँ। तो जैसा कि हम जान ही चुके हैं, आपको जो ये नंबर्स दिखाई दे रहे हैं यह सभी नंबर फिबोनाची के रेशियो हैं, जो कि हमें सीधे-सीधे यह बता रहे हैं कि कौन सा पॉइंट किस फिबोनाची रेशियो पर बना है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप XABCD टूल की मदद से भी Bearish Crab Pattern को चार्ट में बना सकते हैं। आप चाहें तो फिबोनाची रिट्रेसमेंट की मदद से बना सकते हैं या फिर आप चाहें तो XABCD टूल की मदद से बना सकते हैं। आपको जो भी तरीका इजी लगे आप उस तरीके से Bearish Crab Pattern को चार्ट में ड्रॉ कर सकते हैं। तो चलिए अब हम समझ लेते हैं कि Bearish Crab Pattern के साथ हम बाजार में शॉर्ट सेलिंग कैसे कर सकते हैं। दोस्तों आपको यहाँ पर इस बात का ध्यान रखना है कि Bearish Crab Pattern के साथ आपको शॉर्ट सेलिंग पॉइंट डी के बन जाने के बाद करनी है। तो आप यहाँ पर देखिए कि इस कैंडल में हमारा पॉइंट डी बन चुका है। इसका मतलब ये है कि हमें इस वाली कैंडल में शॉर्ट सेलिंग करना है और शॉर्ट सेलिंग करने के बाद पॉइंट डी के हाई के ऊपर का स्टॉप लॉस लगाना है। Bearish Crab Pattern के साथ भी हमें चार टारगेट मिलते हैं। हमारा सबसे पहला टारगेट होगा पॉइंट एक्स का, इसके बाद हमारा सेकंड टारगेट होगा पॉइंट बी का, इसके बाद हमारा थर्ड टारगेट होगा पॉइंट सी का और हमारा लास्ट टारगेट होगा पॉइंट ए का। तो चलिए अब हम चार्ट में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि प्राइस ने हमारे कितने टारगेट अचीव करे हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि Bearish Crab Pattern के बन जाने के बाद हमारे चारों ही टारगेट अचीव हो चुके हैं। यहाँ पर आप देखिए कि जिस कैंडल में हमने शॉर्ट सेलिंग करी थी उसी कैंडल ने हमारा फर्स्ट टारगेट अचीव कर दिया है। उसके बाद इस कैंडल ने हमारा सेकंड टारगेट अचीव करा है और यहाँ पर मार्केट गैप डाउन ओपन हुआ तो हमारा थर्ड टारगेट भी अचीव हो चुका है और इस वाली कैंडल में हमारा चौथा टारगेट भी अचीव हो चुका है। लेकिन आप यहाँ पर इस बात का ध्यान रखिए कि यहाँ पर हमें सेकेंड टारगेट को ही अपना 100% टारगेट मानना है और यहीं पर हमें हमारा पूरा प्रॉफिट बुक कर लेना है, क्योंकि पॉइंट सी और पॉइंट ए का टारगेट थोड़ा सा रिस्की हो जाता है और यहाँ से बाजार वापस ऊपर पलट सकता है। और यहाँ पर आपको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगाने में यह ध्यान रखना है कि जैसे ही हमारा फर्स्ट टारगेट अचीव हो तब हमें स्टॉप लॉस उस जगह का लगा देना है जहां पर हमने शॉर्ट सेलिंग करी थी, मतलब कि यहाँ का। इसके बाद जब हमारा सेकंड टारगेट अचीव हो तब हमें स्टॉप लॉस फर्स्ट टारगेट का लगा देना है, मतलब कि पॉइंट एक्स का। इसके बाद जब हमारा थर्ड टारगेट अचीव हो तब हमें trailing stop loss point B का लगा देना है, मतलब कि इस जगह का। और उसके बाद जब हमारा फोर्थ टारगेट यानी कि पॉइंट ए का टारगेट अचीव हो तब हमें trailing stop loss point C का लगा देना है। और इसके बाद अगर आप चाहें तो नॉर्मल ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का उपयोग कर सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से आप Bearish Crab Pattern के साथ बाजार में शॉर्ट सेलिंग कर सकते हैं। तो दोस्तों यह थी Crab Pattern के विषय में संपूर्ण जानकारी। उम्मीद है आपको यह जानकारी पसंद आई होगी। अगर वीडियो से जुड़ा हुआ कोई भी सवाल आपके दिमाग में है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे। गुड बाय, धन्यवाद।